एक बाद दो बड़े संपन श्रीमंत सेठ बैठे थे, आपस में चर्चा हुई, एक बुला हमारा नौकर बड़ा मूर्ख है, दूसरा बुला हमारे नौकर से जादा मूर्ख नहीं हो सकता है, तो पहले बाला बुला नमूना देखोगे, उसरा अरे इदर आप बुलाया, दस जाओ बाजार से टेलिविजन ले आओ, दस रुपे में, और वो दस रुपे लेकी चला गया, टेलिविजन ले ले, उसने अपने मित्र का देखा इसका, ये दस रुपे में टेलिविजन लेने जा रहा है, दूसरा बुला कि अब हमें अपने नौकर का नमूना दिखाने का तुम ऐसा करो औफिस तो तुमने देखा है आदेखा है आफिस में चले जाओ हां तो वहां जा करिए देखो कि हम वहां हैं कि नहीं और दूसरा भी चला गया है मालिक दोनों हस रहे थे के कैसे मूर्ख रहे लेकान यह मूरक की पहचान जो अपने मूर्ख समझे जिसे अपनी मूर्ख को था यह समझ में ना आय해 तो बोनों मिल गए वहा 한 नो कर मिलें तो कहने लोगे हमारा मालिक भड़ा मूर्ख है क्यों गरे दस रुपे में टेली बिजन ले आओ ठेली बिजन तो हम चार ले जाते पर उसे ये तो सोच रहे हैं चाहिए तो आज इतवार बजार बंद है बोलो और दूसरा क्या कहता है कि हमारा माली कोड़ना समझ हम से कहता है तो ओफिस में जाके देखो कि हम वहा हैं कि नहीं हमको भेजने क्या जरूरती फोन नहीं कर सकता था दोनों ही नहीं समझ रहे हैं एक गुरुजी ने एक चेला बनाया सो चेला बनते ही भू बोला कि गुरुजी अब आप गुरु हम चेला हमें कुछ सुनाओ पहले शिशे लोग कह दे महाराज कुछ समझा दो अब समझा दो सुनाओ तो गुरु जी ने कहा कि बिटा राम राम किया कर आरे कहा ये साधान सब लोग लेते हैं इसमें क्या है गुरु जी भी समझगे एक चेला नहीं गुरुवे ही मिला है तो गुरुजी ने का गुझाла रामायन गुटा राम चनित्मानस रामायन वो homem ये भी साधऩ जी सब लोग ग माते हैं रामायन वे क्या है उचा सुनाओ उची बात गुरुजी ने का फिर गीता हाँ ये कुछ चलेगी तो गुरु जी बुले महात माज सुनाते हैं गीता कल सुनाएंगे महात महीं सुनाओ तो गुरु जी ने वही श्लोक सरवो अपनिस दोगावो दोगधागो पालनन्दना और बार सभी अपनिशत जो हैं सो गाय हैं दोहने वाले भगवान श्री कृष्ण हैं और यह गीता ग्यान ही दुगध है पान करने वाला बच़ड़ा अरजुन है और चेला कहले वाह महाराज आँ आँ महाराज क्या बात क्या बात वाह वाँ वाह सो गुरु जी एक घंटे की जगे देड़ घंटे बोलते रहे बाद में गुरु जी ने का एक बेटा कुछ समझ में ना आया हो तो पूँछ लू बोला हमें समझ ना है आप कम समझाते हैं हम ज़्यादा समझते हैं गुरु जी ने मन ही मन कहा कि हम ही नहीं समझ पाए पहले तुम्हें लेकिन फिर भी का कि हम गुरु जी हैं तो कुछ तो पीच लो गुरु होने की कुछ अच्छा तो और सब समझ में आए एक एक अकशर समझ में एक जरासी बात समझ में नहीं आई गुरु जी बो ले वो क्या बोले आप बार बार कहते थे दो गधा गोपाल अन Gardensna तो ये दो गधा कौन थे बोलो सो गुरु जी ने मा था फीटा चिला बुला बताया नहीं दो गधा कौन थे गुरु जी बुले एक हम और दूसरे तुम